हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Shweta. Welcome to my channel Shweta's kitchen and lifestyle. आज मुझे एक हाफ के जी के केक का ऑर्डर मिला है, लेकिन ये केक हमेशा मुझसे ज़्यादा ही बन जाता है। तो चलिए आप देखिए मैंने इसमें क्या जुगाड़ लगाया है कि मेरा परफेक्ट हाफ के जी का केक बना है। सिक्स इंच के केक टिन में मैंने रिफाइंड ऑयल लगा लिया है और उसे अच्छे तरीके से चारों तरफ कोट कर लूँगी। खासकर कॉर्नर में बहुत ही अच्छे तरीके से रिफाइंड ऑयल लगा देना है हमें। मैं किसी भी चीज़ को बर्बाद नहीं करती। मैंने छोटे-छोटे टुकड़े पार्चमेंट पेपर के रखे हुए थे और इस केक टिन के लिए ये परफेक्ट हो जाएंगे, तो मैंने इस तरीके से उसे बना लिया है। होम बेकर्स अगर छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखें तो उनकी बचत थोड़ी होगी अलग से। ये आप देख सकते हैं मैंने कैसे दो टुकड़ों को जोड़कर और केक टिन में लगाने के लिए तैयार कर लिया है इस तरीके से। छोटा-छोटा टुकड़ा देखकर हम फेंक देते हैं, लेकिन उसका यूज हो जाता है। आज जो मैं केक बेक करने वाली हूँ उसके लिए मैंने यहाँ पे 64 ग्राम प्रीमिक्स लिया है। 60 टू 65 ग्राम तक आप प्रीमिक्स ले सकते हैं इस केक को बनाने के लिए। और जितना भी प्रीमिक्स ले रहे हैं हम, उससे आधा हमें पानी ऐड करना है। इसे वन और टू स्पीड पे हमें मिक्स करना है अच्छी तरीके से, बहुत ज़्यादा ओवर मिक्स भी नहीं करना है। पहले मैंने इस तरीके से इसे घुमा लिया बिना ऑन किए और उसके बाद अब मैं इसे मिक्स कर ले रही हूँ। मिक्स करने में आपको एक अंदाज़ा हो जाएगा, जैसे ये हल्का वाइटिश हो जाता है और फ्लफ़ी लगने लगता है तो आप उस समय इसमें ऑयल ऐड कर लें। कई बार लोगों ने केक बनाया और उस उन्होंने कहा कि हमारा टेस्ट थोड़ा डिफरेंट लग रहा है। डिफरेंट टेस्ट होने का कारण मेन यही है कि आप अनफ्लेवर्ड ऑयल नहीं मिक्स करते। मैं इसे ओटीजी में बेक करने वाली हूँ 160 डिग्री पे, और 160 डिग्री पे ही मैंने प्रीहीट भी कर लिया था। इस केक के लिए भी मैं वन कप ही व्हिपिंग Cream यूज करूँगी। व्हिपिंग Cream को लास्ट में इस तरीके से फोल्ड करके और Cream निकालेंगे तो वो सारा Cream इसमें से निकल जाता है अच्छी तरीके से, बिल्कुल भी बर्बाद नहीं होता। मैदे से केक स्पंज कैसे तैयार करते हैं और व्हिपिंग Cream को कैसे व्हिप करते हैं मेरे चैनल पे है, आप वहां से भी इसे देख सकते हैं। व्हिपिंग Cream व्हिप्ड हो चुकी है। मैं इसमें से थोड़ा सा निकाल रही हूँ क्रम कोट करने के लिए और इसमें मैं पाइनएप्पल का अरोमा डाल रही हूँ।
अगर आपको अपने केक में टेस्ट लाना है तो आप अपने पास पाइनएप्पल अरोमा ज़रूर रखें, इससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। केक को मैंने बेक कर लिया और केक ठंडा भी हो चुका है। अब मैं ऊपर से एकदम पतला लेयर निकालूँगी। अब मैं इसका तीन लेयर कर लूँगी। ये केक हमेशा मुझसे थोड़ा ज़्यादा ही बन जाता था, मैं कितना भी कुछ करूँ ज़्यादा ही बन जाता था, इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना एक बार परफेक्ट नाप के साथ बनाया जाए और आपके साथ शेयर किया जाए। इसीलिए मैंने इस केक की वीडियो आपके लिए बनाई है। मैंने फर्स्ट लेयर पे शुगर सिरप डाल दिया है, साथ ही मैंने Cream लगा दिया। मैं ये फ्रूट कॉकटेल यूज़ कर रही हूँ। इस ब्रांड का फ्रूट कॉकटेल बहुत ही अच्छा होता है, इसका टेस्ट बहुत ही गजब का होता है, इसलिए मैं हमेशा यही यूज़ करती हूँ। और आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा इसके ऊपर क्रश लगा दिया क्योंकि मैं स्पंज के ऊपर आज नहीं लगा पाई थी, तो इसलिए मैंने इसके ऊपर ही लगा दिया। कभी भी दूसरा लेयर रखने के बाद इसके साइड में Cream लगाकर और इसे पहले बराबर कर लें, उसके बाद ही दूसरे लेयर के ऊपर आप अगला प्रोसेस करें। मैंने अभी इसके ऊपर ही क्रश लगा दिया है क्योंकि स्पंज के ऊपर क्रश लगाने से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है, पूरे स्पंज में क्रश का टेस्ट आ जाता है। मिक्स फ्रूट मैंने इसके ऊपर डाल दिया है और फिर से मैंने Cream लगा दिया और मैंने थर्ड लेयर भी रख दिया। मैं इसे क्रम कोट करके 10 से 15 मिनट कम से कम फ्रिज में रखूँगी ताकि क्रम कोट जो है वो अच्छी तरीके से सेट हो जाए और उसके ऊपर मैं फाइनल आइसिंग करूँगी। क्रम कोट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि 74 ग्राम केक बोर्ड का वेट है। 15 मिनट के लिए मैं इसे अब फ्रिज में रख दूँगी। इसे मैं बोर्ड पे शिफ्ट कर लूँगी इस तरीके से। मैंने बोर्ड के ऊपर पहले Cream हल्का सा लगा दिया था। बचा हुआ Cream जो मैंने फ्रिज में रखा था उसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। कभी भी आप आई फाइनल आइसिंग करने से पहले या फ्लावर बनाने से पहले एक बार Cream को मिक्स कर लें ताकि आइसिंग अच्छी हो, फ्लावर अच्छे बने। अभी बारिश का सीज़न है, गर्मी भी काफ़ी है, उमस वाली, फिर भी मैं किचन में ही केक बना रही हूँ और आप देख सकते हैं कि मेरा केक बिल्कुल परफेक्ट बनता है। इसका मेन रीज़न ये है कि एक तो पहले फटाफट काम करना पड़ता है, दूसरा कि जितना Cream ज़रूरत हो उतना ही निकालिए और बाकी फ्रिज में रख दीजिए। फिर आपको ज़रूरत हो आप फिर फ्रिज से निकालिए और उतना ही निकालिए जितनी कि आपको ज़रूरत हो और फिर से उसे फ्रिज में रख दें। इससे Cream भी ख़राब नहीं होगी और आप आसानी से उससे काम कर सकते हैं। मैंने साइड में इस तरीके से कॉम्ब कर लिया है और मैंने छोटे से स्टार नोज़ल से इस तरीके से बॉर्डर बना लिया है क्योंकि मैं इसमें बीच में रोज़ बना के रखने वाली हूँ।
कस्टमर का डिमांड था कि कलर यूज़ नहीं करना है, थोड़ा बहुत कर सकते हैं, तो मैंने सोचा पूरी आइसिंग इस तरीके से कर दी जाए और बीच में थोड़ा सा कलर डालकर रोज़ बना दिया जाए। इसमें मैंने यही जुगाड़ लगाया कि ताकि मेरा अच्छा केक प्रॉपर 500 ग्राम का बने, कि मैंने पहले ही प्रीमिक्स को 160 से पैंसठ ग्राम के बीच में ही रखा और जो मैं पहले 200 ग्राम प्रीमिक्स और केक के लिए लेती थी, लेकिन मिक्स फ्रूट में मिक्स फ्रूट भी पड़ता है तो उससे वेट इसका बढ़ जाता है, तो मैंने प्रीमिक्स को ही कम कर दिया और फिर मैंने Cream को उतना ही रखा। आप कोई भी फ्लेवर बना रहे हैं, अगर कस्टमर का ऑर्डर है कि आप उसमें ज़्यादा फ्रूट डालें या ज़्यादा चॉकलेट डालें, तो उस हिसाब से आप प्रीमिक्स को ही कम कर लें और उसके बाद आप उस केक को बनाएं ताकि आपका केक परफेक्ट बने। मैंने यहाँ रेडिएंट पिंक मिलाकर और दो रोजेस बना लिए हैं। स्टार्टिंग में होम बेकर्स को ये बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है कि उनका केक हमेशा ज़्यादा बन जाता है और वो कस्टमर को उन्हें देना पड़ता है। कस्टमर तो ये बात नहीं समझते हैं कि आपका केक ज़्यादा बन जाता है तो ये वो आप ही की गलती समझी जाती है। तो इसलिए क्यों ना हम परफेक्ट ही बनाएं ताकि हमें लॉस भी ना हो। मुझसे भी मिक्स fruit cake पहले बहुत ज़्यादा बन जाता था, कभी 600 ग्राम कभी 700 ग्राम तक भी बन जाता था, मैं मैनेज नहीं कर पाती थी। लेकिन फिर मैंने सॉल्यूशन निकाला क्यों ना इसे इस तरीके से बनाया जाए, प्रीमिक्स को ही कम करके लिया जाए ताकि मिक्स फ्रूट जो डालेंगे वो परफेक्ट माप में हो जाए। केक बोर्ड का वज़न 74 ग्राम था और आप देख सकते हैं कि 589 ग्राम हमारा पूरा केक बोर्ड के साथ ये केक हुआ है। केक हमारा रेडी है और मैं इस तरीके से इसे पैक कर रही हूँ। अब मुझे इसे देना है। मैंने इस तरीके से पैक करने के बाद स्टेपल किया है ताकि फ्रिज में रखते निकालते समय आपसे मिस्टेक ना हो। और देने से पहले आप हमेशा अपने कस्टमर को केक दिखा कर दें, क्योंकि ले जाने में अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो ये आपकी गलती नहीं है। मैं इस समय अपने कस्टमर को केक दिखा रही हूँ और साथ ही मैं इसकी फ़ाइनल पैकिंग भी कर रही हूँ। इस तरीके से मैं केक देती हूँ।